संसद की चाक चौबंद सुरक्षा को धुएं में उड़ाने वाले सभी किरदार पुलिस के पंजों में हैं। संसद के अंदर और बाहर उपद्रव करने वाले इस समूह का मास्टरमाइंड Lalit Jha है। ललित ने कल देर रात पुलिस के सामने सरेंडर कर दिया। ललित ही वो शख्स है जिसने संसद को अपने एक्टिविज्म का औजार बनाने की कोशिश की। संसद घुसपैठ कांड को अंजाम देने वाला ललित अपने ग्रुप का लीडर था। ललित ने बेहद शातिर तरीके से इस घटना की प्लानिंग की थी। संसद पर हमले की बाईसवीं बरसी के दिन संसद के अंदर और बाहर उपद्रव मचाने वाले सागर, मनोरंजन, अमोल और नीलम के साथ ललित भी संसद के अंदर पहुंचा था, जहां से सागर और मनोरंजन संसद के अंदर चले गए और वो नीलम और अमोल के साथ संसद के बाहर रह गया। जब नीलम और अमोल ने संसद के बाहर बखेड़ा करना शुरू किया तो अमोल ने उनका वीडियो बनाया और सोशल मीडिया पर पोस्ट भी कर दिया। लेकिन इससे पहले कि पुलिस उसे गिरफ्तार करती, वो वहां से फरार होने में कामयाब हो गया। ललित ने घटना के बाद बस पकड़ी और राजस्थान के नागौर पहुंचा। ललित ने यहां अपने एक करीबी से मुलाकात की और उसने वहीं के एक होटल में रात गुजारी। लेकिन जब उसे पता चला कि पुलिस उसकी सरगर्मी से तलाश कर रही है तो वो वापस दिल्ली लौट आया और उसने पुलिस के सामने सरेंडर कर दिया। लेकिन सरेंडर करने से पहले उसने अपने उन चार साथियों के फोन नष्ट कर दिए जिसको लेकर वो फरार हुआ था।
ललित ने तो पुलिस के सामने सरेंडर कर दिया, लेकिन सरेंडर करने से पहले राजस्थान में उसने उन चार फोन को नष्ट कर दिया जो लेकर वो पार्लियामेंट के बाहर से भागा था। अब सवाल ये उठता है कि आखिर उन फोन में ऐसा क्या था जो ललित नहीं चाहता था कि पुलिस तक पहुंचे, क्योंकि पकड़े जाने के बाद तो आरोपियों ने ये कहा था कि नौकरी नहीं होने की वजह से उन्होंने ये कोई हमला नहीं बल्कि प्रदर्शन किया है। तो आखिर प्रदर्शन करने वालों के पास ऐसे कैसे सबूत थे जो वो नहीं चाहते थे कि दिल्ली पुलिस तक पहुंचे?
आरोपियों के फोन साजिश की कड़ियों को जोड़ने में अहम साबित हो सकते थे, लेकिन ललित ने बेहद चालाकी से इस महत्वपूर्ण सबूत को नेस्तनाबूद कर दिया। दरअसल ललित ने संसद में घुसपैठ की योजना डेढ़ साल पहले ही तैयार कर ली थी।
कि अब तक की इन्वेस्टिगेशन में ये साफ हो चुका है कि ये प्लानिंग डेढ़ साल पहले से हो रही थी। नंबर दो, दस तारीख को मिलना है, तेरह को ही इस साजिश को अंजाम देता है और अगर किसी वजह से प्लान ए फेल होता है तो प्लान बी इनके पास तैयार था। तो एक पुख्ता तैयारी की गई थी, रेकी की गई थी, सारी चीजें एकदम रेडी थी और पुलिस को अब इनके इन तैयारियों के बारे में पता चल चुका है।
मूल रूप से Bihar का रहने वाला ललित पश्चिम बंगाल में अपने एक एन जी ओ के माध्यम से सक्रिय था। ललित की एक तस्वीर T M C M L A Tapas Roy के साथ सोशल मीडिया पर वायरल है, लेकिन तापस ने ललित से किसी तरह के संपर्क से इनकार किया है।
ना, इससे वो लोग क्या बोलना चाहती है, गंभीर एक सीरियस मैटर जिसके साथ हमारे देश का सुरक्षा, हमारे सभी पार्टी के, पूरा देश के चुने गए एमपीज लोग का सुरक्षा जड़ित है। तो एक ऐसा एक अखबार फोटो ये क्या साबित करता? ये जो मैटर है, जो सीरियस मैटर, इसको हल्का कर देना चाहते हैं, लगता है ऐसा ही तो महसूस होता है।
Kolkata में ललित जहां अपने माता पिता और अपने छोटे भाई के साथ रहता था, वहां वो अधिकतर शांत ही रहता था। वहां उसके पड़ोसियों को इस बात का जरा भी अंदाजा नहीं था कि ललित अपने सीने में इतने बड़े षड्यंत्र की योजना दबाए बैठा है।
इतना शांत है, किसी के साथ झगड़ा नहीं, किसी को नहीं, कोई नहीं। माथा नीचे कर जाता है, माथा नीचे कर आता है। हम पूछ के जीता है, ललित आ, बाजार गया था? हाँ आंटी, हम बाजार गया था। ऐसे बात, बहुत अच्छा बात।
संसद में अवैध रूप से एंट्री करने वाले कांड में ललित तक पुलिस का पहुंचना बेहद अहम साबित हो सकता है। अब ललित के जरिए पुलिस न केवल इस वारदात की तह तक पहुंचने की कोशिश में है, बल्कि वो ये पता भी लगाने में जुटी है कि कहीं ललित के कंधे पर किसी और सफेदपोश शख्स का हाथ तो नहीं था।
अब पुलिस इस पूरे मामले में ललित झा से लगातार पूछताछ कर रही है और ये पता लगाने की कोशिश कर रही है कि आखिर उसने मोबाइल के साथ क्या कुछ किया है। कैमरामैन जगन मोहंती के साथ हिमांशु मिश्रा।